चोले जब राम लीले मॉईदाने पियांका गांधी की बोलचन देखें गूग जीवन राम भगवान के जीवन गाठा का क्या संदेश था सत्ता सदेव नही रहती सदेव नहीं रहती सत्ता सत्ता आती है जाती है अहंकार चूर-चूर होता है एक दिन यही संदेश था भगवान राम का उनके जीवन का और आज यहां राम लीला मेदान पर खड़े हुए इंडिया बर गठ बंदन की पाच मांगों को पढ़ते पढ़ने से पहले मुझे यह उचित लगा कि मैं यह संदेश एक बार फिर दोराओं इंडिया गठ बंदन की पाच सूत्री मांगे भारत के चुनाव आयोग को लोक सुभा चुनाओं में समान अफसर सुनिश्चित करना चाहिए दूसरी मांग चुनाव आयोग को चुनाव में हेरा फेरी करने के उद्देश से विपक्षी राजनीतिक दलों के खिलाफ इंकम टाक्स, एडी और सी बी आई द्वारा की जाने वाली बलपूर्वक कारवाई को रोकना चाहिए तीसरी मांग श्रीहेमन सोरेन एवं श्री जी एवं श्री अर्विंद केजरिवाल जी की ततकाल रिहाई की जाए चौथी मांग चुनाव के दौरान विपक्ष के राजनीतिक दलों का आर्थिक रूप से गला घोटने की जबरन कारवाई तुरंत बंद होनी चाहिए पाच्वी मांग चुनावी बांट का उप्योग करके बीजेपी द्वारा बदले की भावना जबरन वसूली और धन शोधन के आरोपों की जाज के लिए सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में एक S.I.T. गठित हो जानी चाहिए बीजेपी शासन द्वारा पैदा की गई अलोग तंत्रिक बाधाओं के बावजूत इंडिया गठ बंधन लड़ने जीतने और हमारे लोग तंत्र को बचाने के लिए द्रेड और आज़्वस्त है जुड़े का भारत जीते का इंडिया एक पार मेरे साथ कहिए जुड़े का भारत जुड़े का भारत जुड़े का भारत धन्यवाद जैहिन